अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, ये हमारा एक्सरसाइज 2.6 से रिलेटेड लेक्चर है। ये हमारा लेक्चर नंबर 11 है। आ, इसमें सबसे पहले वो कह रहा है कि find f dash of x, यानी एफ का डेरिवेटिव फाइंड करो। ये क्वेश्चन नंबर वन का मैं सेकंड पार्ट लिख रहा हूँ। एफ ऑफ एक्स इक्वल है एक्स क्यूब ई की पावर वन ओवर एक्स। तो जब हम इसका डेरिवेटिव फाइंड करेंगे कि यहाँ पे एफ ऑफ एक्स है तो एफ ऑफ एक्स का derivative f dash of x या एफ प्राइम ऑफ एक्स से रिप्रेजेंट किया जाता है। इसमें दो फंक्शंस हैं प्रोडक्ट फॉर्म में, एक एल्जेब्रिक और एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन है। तो इसका डेरिवेटिव प्रोडक्ट रूल के ज़रिए होगा। सबसे पहले आप फर्स्ट फंक्शन यानी एक्स क्यूब को वैसे ही लिख दोगे, second function e power one over x पे डेरिवेटिव अप्लाई करोगे और फिर उसके बाद सेकंड फंक्शन यानी e power one over x वैसे ही लिख दोगे और फर्स्ट फंक्शन एक्स क्यूब का डेरिवेटिव लिखोगे। E power one over x का डेरिवेटिव हमने पढ़ा कि इट सेल्फ यही होता है। तो ई की पावर वन ओवर एक्स का जब हम डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो पहले लिखेंगे ई की पावर वन ओवर एक्स वैसे ही लिख देंगे, फिर उसके बाद ई की पावर यानी वन ओवर एक्स का डेरिवेटिव लिखेंगे। हमने ये फार्मूलाज में याद किया था कि वन ओवर एक्स का derivative minus one over x square होता है, तो ये इसका डेरिवेटिव कंप्लीट हो गया। प्लस के बाद जो लिखा हुआ है एक्स क्यूब, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव पावर रूल की मदद से पहले पावर, फिर उसकी पावर में से एक कम यानी थ्री एक्स स्क्वायर बन जाएगा। अब आप इसको अरेंज करके लिखोगे कि एक एक्स क्यूब है, ये देखो यहाँ पे ये एक्स क्यूब है, डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर है, एक्स की पावर टू है, ये पावर टू ऊपर जाके इसमें से जब सब्ट्रैक्ट होगी तो एक्स की पावर सिर्फ एक रह जाएगी और ये e power one over x साथ वैसे ही आ गया, नेगेटिव साइन बाहर आ गया और यहाँ पे इसको तो सिंपल अरेंज करके लिखेंगे तो ये आपका सिंपली आंसर होगा। ये नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू है, इसमें वो कह रहा है कि आप d y by d x find करो, वाई फंक्शन उसने आपको गिवन दिया हुआ है, तो आप वाई फंक्शन लिखोगे किसके इक्वल है, x divided by natural log of x. तो ये चूँकि फ्रैक्शनल फॉर्म में, डिवीजन फॉर्म में, तो इस पर जब हम डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो क्वोशेंट रूल अप्लाई होगा। क्वोशेंट रूल क्या कहता है कि डिनोमिनेटर का आप सबसे पहले स्क्वायर करो, फिर उसके बाद डिनोमिनेटर को बगैर स्क्वायर के ऊपर लिखो। तो डिनोमिनेटर चूँकि लॉग एक्स है तो लॉग एक्स का हम स्क्वायर करेंगे और लॉग एक्स को हम बगैर स्क्वायर के ऊपर लिखेंगे, तो मैंने लिख दिया। अब इस फंक्शन में एक एक्स और एक लॉग एक्स है, लॉग एक्स हम लिख चुके हैं, लॉग एक्स को छोड़ के बाकी बच जाता है एक्स, तो एक्स का अब हम डेरिवेटिव लिखेंगे। माइनस के बाद आपने रिसेंटली जिसका डेरिवेटिव फाइंड किया है आप उसका बगैर डेरिवेटिव करके लिखोगे, यानी एक्स सिंपली लिख दोगे और एक्स को छोड़ के लॉग एक्स का डेरिवेटिव करोगे। अब एक्स का डेरिवेटिव वन होता है और लॉग एक्स का डेरिवेटिव वन ओवर एक्स, ये आप इसमें पुट कर दोगे। बच्चे ये जो दोनों एक्स हैं ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ तो वन बच जाएगा, तो यहाँ इसकी जगह वन लिखेंगे, बाकी आपका ये रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा। ये इसी क्वेश्चन नंबर टू का एक पार्ट है, इसमें आपको y इक्वल दिया हुआ है x इंटू ई की पावर साइन एक्स, तो इसका जब हम डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो इस पर भी प्रोडक्ट रूल लगेगा। तो तरीका वही है, फर्स्ट फंक्शन यानी x आप लिख के सेकंड का डेरिवेटिव, फिर सेकंड वैसे ही लिख के और फर्स्ट का डेरिवेटिव।
बच्चे, सबसे पहले हमने डेरिवेटिव फाइंड करना है ई पावर साइन एक्स का। तो हमने ये पढ़ा है कि एक्सपोनेंशियल यानी ई पावर का जो डेरिवेटिव होता है वो वही होता है। तो ई पावर साइन एक्स का derivative e power sine x ही होगा। ये देखो, ये ई पावर साइन एक्स है, इसका डेरिवेटिव हमने ई पावर साइन एक्स ही लिख दिया। फिर इस ई की जो पावर में साइन एक्स लिखा हुआ है, इस साइन एक्स का अलहदा से डेरिवेटिव लिखना है, यानी कॉस एक्स आगे एक्स का डेरिवेटिव वन। अब आप इनको अरेंज करके लिखोगे तो आपका आंसर हो जाएगा। इसी क्वेश्चन नंबर टू का एक और पार्ट करते हैं। इसमें उसने y is equal to x plus one whole power x given दिया है। तो इस तरह के बच्चे इसमें दो क्वेश्चन हैं। इनमें हमने ये पढ़ा था कि जब भी आपके पास वेरिएबल के ऊपर पावर में फिर वेरिएबल आ जाएगा तो ऐसे क्वेश्चन में डायरेक्ट डेरिवेटिव फाइंड नहीं करना, बल्कि सबसे पहले हम लॉग अप्लाई करेंगे। तो यही हमने यहाँ पे किया है। ये जो फंक्शन y दिया हुआ है, इसका हमने डेरिवेटिव फाइंड करेंगे बजाय पहले दोनों तरफ देखो लॉग अप्लाई किया। लॉग अप्लाई करने से वो जो पावर x है वो लॉग से पहले आ जाएगी, तो ये पहले आ गई। अब हमारे पास यहाँ पे दो फंक्शन बन गए, एक x और एक लॉग x प्लस वन। तो पहले x वैसे ही लिख देंगे और लॉग का डेरिवेटिव, फिर लॉग वैसे ही लिख देंगे और x का डेरिवेटिव। तो ये हमने नीचे इनके डेरिवेटिव फाइंड किए। इस तरफ जब आप लॉग y का डेरिवेटिव फाइंड करोगे तो लॉग का डेरिवेटिव वन ओवर होता है, तो y का डेरिवेटिव वन ओवर वाई हो जाएगा और y का अपना derivative d y by d x होगा। ये जो y इधर डिवाइड में है ये इक्वल के उस तरफ जाके मल्टीप्लाई होगा, तो ये फॉर्म बन जाएगी। इसके बाद यहाँ पे ये सारा लिखने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आप ये वाला y जो यहाँ पे लिखा हुआ है इसकी वैल्यू पुट करोगे। Y की वैल्यू ऊपर क्वेश्चन में दी हुई है x प्लस वन, तो यहाँ पे आप लिखोगे x प्लस वन और इसकी होल पावर x, तो ये आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। बच्चे ये भी क्वेश्चन नंबर टू का ही पार्ट है। आ, ये इसमें भी, इसमें वेरिएबल के ऊपर पावर में तो वेरिएबल नहीं है, लेकिन चूंकि ये इतना कॉम्प्लिकेटेड है कि हम इसको डायरेक्ट डेरिवेटिव की मदद से सॉल्व करेंगे तो हमारे लिए टफ हो जाएगा, इसलिए इस क्वेश्चन में भी हम लॉग अप्लाई करेंगे। तो देखो हमने क्वेश्चन में दोनों तरफ लॉग अप्लाई किया, लॉग इन तीनों वैल्यूज पे अप्लाई होगा और रूल ये है कि लॉग प्रोडक्ट को यानी ऊपर वाली वैल्यूज को एडिशन और डिवाइड वाली वैल्यू को सब्ट्रैक्शन में चेंज करता है। तो इसमें आपको सिंपली बात ये भी बताई थी कि जो वैल्यूज़ ऊपर लिखी हुई हैं उन पे लॉग अप्लाई करके प्लस करके लिख दो और जो वैल्यू नीचे लिखी हुई है उसको लॉग लगा के माइनस करके लिख दो। तो ऊपर सबसे पहली वैल्यू एक्स के माइनस वन वन ओवर टू है, देखो हमने इस पर लॉग लगा के लिखा। फिर दूसरी वैल्यू एक्स प्लस वन है, इस पर भी लॉग लगा के लिखा, और ये दोनों वैल्यू चूंकि ऊपर थी इसलिए इनको प्लस करके लिखा हुआ है। और जो वैल्यू डिनोमिनेटर में है अब जब हम उस पर लॉग अप्लाई करके लिखेंगे तो साथ माइनस आएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट है कि लॉग जब भी किसी वैल्यू अप्लाई होता है तो उसकी पावर पहले आती है, तो वन ओवर टू भी पहले आ जाएगा और लास्ट वाले में थ्री बाई टू भी पहले आ जाएगा। तो ये जो हमने नेक्स्ट स्टेप लिखा है इसमें देख लो आप, पावर्स पहले आ गई। फिर उसके बाद इसका डेरिवेटिव कंडक्ट होगा। लॉग का डेरिवेटिव हमेशा वन ओवर होता है तो एक्स के माइनस वन डिवाइड में आ जाएगा। फिर उसके बाद ये जो एक्स स्क्वायर है इसका अलग से डेरिवेटिव टू एक्स होगा। सेम इसी तरह यहाँ पे X cube plus one denominator में आ जाएगा और एक्स क्यूब का अपना डेरिवेटिव थ्री एक्स स्क्वायर होगा। अब इसके बाद जब आप इसको अरेंज करोगे और ये वाला वाई जो डिवाइड में उस तरफ जाकर लिखोगे मल्टीप्लाई होगा, तो इसका कंप्लीट आंसर आ जाएगा। ये क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट है, इसमें भी हमने डेरिवेटिव फाइंड करना है। इसमें y is equal to sine hyperbolic inverse x by two लिखा हुआ है। बच्चे ये जितने भी फार्मूलाज हैं ये मैंने पूरा एक लेक्चर बना के आपको भेज दिया था। अगर किसी स्टूडेंट को चैप्टर टू के फार्मूलाज अभी तक नहीं आते या उसने नहीं देखे तो वो ये लेक्चर आपके ग्रुप में पहले से ऐड है, देख लो। मेरे ख्याल में ये सातवां या आठवां शायद लेक्चर होगा, तो आप इसको देखो, आपको तमाम फार्मूलाज इसमें मिल जाएंगे। तो ये जो हाइपरबोलिक साइन हाइपरबोलिक इनवर्स है, इसका फार्मूला सिंपल हाइपरबोलिक से सिर्फ इतना चेंज है कि सिंपल हाइपरबोलिक इनवर्स के फार्मूले हाइपरबोलिक साइन इनवर्स के फार्मूले में यहाँ पे माइनस आता है, तो हाइपरबोलिक वाले फार्मूले में यहाँ पे प्लस आता है, बस सिंपल इतना सा फर्क है। उसके बाद sine hyperbolic inverse x by two पे अप्लाई हो रहा है तो एक्स बाई टू का अलग से डेरिवेटिव होगा, एक्स बाई टू का डेरिवेटिव एक्स का डेरिवेटिव वन, तो टू अपनी जगह पे वैसे ही रहेगा। यहाँ पे एक्स स्क्वायर और टू का दोनों का स्क्वायर करेंगे तो ये फॉर्म बन जाएगी। अब नेक्स्ट स्टेप में हम इन दोनों का एलसीएम करेंगे और फर्दर आगे इसको हम सॉल्व कर लेंगे। ये देखो हमने इसका सबसे पहले यहाँ पे एलसीएम कंडक्ट किया है और एलसीएम कंडक्ट करने के बाद आप रूट दोनों पे अलग अलग ब्रेक कर दोगे, ऊपर न्यूमरेटर और नीचे डिनोमिनेटर दोनों पे अलग अलग रूट आ गया। डिनोमिनेटर यानी फोर जो है इसका रूट टू हो जाता है, ये टू जो आंसर आएगा ये इस वाले टू से कैंसिल हो जाएगा और आपका जो बाकी इस क्वेश्चन में बच गया ये आंसर है। ये बच्चे आपकी 2.6 की असाइनमेंट है, यह भी आप नोट कर लो। क्वेश्चन नंबर वन जो है इसका आपने पार्ट नंबर थ्री और फिफ्थ करना है, क्वेश्चन नंबर टू का पहला और दूसरा पार्ट और क्वेश्चन नंबर थ्री का तीसरा पार्ट करना है। बच्चे ये पांच क्वेश्चन हैं, बहुत आसान है, आप इनकी असाइनमेंट बनाओ और इसकी पिक बना लेके ये असाइनमेंट फिर मेरे नंबर पे व्हाट्सएप नंबर पे भेज दो। बच्चे आपका ये जो रिवीजन है ये चैप्टर वन से स्टार्ट हुई है और इस वक्त एक्सरसाइज 2.6 तक पहुंच चुकी है, तो इंशाल्लाह हम इसको आगे कंटिन्यू रखेंगे। आ, आप लोग सीरियस होके इस रिवीजन में शामिल रहो, रिवीजन करो, टाइम ज़ाया मत करो। आपका तकरीबन तकरीबन नेक्स्ट मंथ है जिसमें आप आपके पेपर्स होने हैं, तो टाइम नहीं ज़ाया करना बच्चे, बहुत कीमती टाइम है। पता है रमज़ान है, लेकिन आप इसके बावजूद कुछ अपना थोड़ा कर लो टाइम, लेकिन लाजमी रोज़ का रोज़ पढ़ो। इस वक्त जो मुझे लग रहा है ग्रुप में और असाइनमेंट भेजने में स्टूडेंट्स काफ़ी नॉन सीरियस हो रहे हैं, बहुत कम स्टूडेंट है इस वक्त जो ग्रुप में एक्टिव हैं, यानी जो असाइनमेंट या जो टीचर्स लेक्चर भेजते हैं उसको देखते हैं या आगे उसमें करते हैं। तो मेहरबानी करो बच्चे, आप लोग ख़ुद भी करो और जो आपके साथ दूसरे दोस्त हैं, स्टूडेंट्स हैं, आपके क्लास फेलोज़ हैं, उनको भी बताओ ताकि वो भी ये लेक्चर्स देखें और फिर असाइनमेंट्स बना के भेजें। शुक्रिया बच्चे, अल्लाह हाफ़िज़।